नमस्कार दोस्तों मदूवन टेक यूटूब चैनल पर आप सभी का स्वागत करता हूँ दोस्तों अगर आप ज्यादातर इंटरनेट कॉलिंग करते हैं यानि कि सोसेल मीडिया एप का इस्तमाल करके जैसे कि वाटसेप, इंस्टाग्राम, फेस्बुक का यूज करके ओडियो कॉल या फिर वीडियो कॉल करते हैं तो अब आपको आने वाले टाइम में इंटरनेट कॉलिंग करने का यानि कि सोसेल मीडिया एप का यूज करके कॉलिंग करने का अलग से चार्ज देना पड़ सकता है, अलग से पैसे देने पड़ सकते है जिहां एक बहुत बड़ी निउज निकल कर आई है कि अब उन यूजर्स को जो सोसेल मीडिया का यूज करके इंटरनेट के थुरू कॉलिंग कर लेते हैं पुझ इस वीडियो के अंदर आपको क्लियर बताऊंगा, तो मेरे साथ इस वीडियो को कंटिन्यू करो, आपने अभी तक मदूवन टेक यूटूब चानल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो दोस्तो अभी से सब्सक्राइब कर लिजे, क्योंकि यहां आपको इसी तरीके के इंपोर्टेंट वीडियो डेली देखने को मिलती रहेगी, चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं, दोस्तो आजकल यूजर्स नॉर्मल कॉल करने से ज्यादा तर एंटरनेट कॉलिंग पर शिप्ट हो रहे हैं, यानि कि एंटरनेट कॉलिंग पर ही अपना काम निप्टा लेते हैं, तो अब ऐसे में दोस्तो आपने ट्राइ का नाम जरूर सुना होगा, अब जिन लोगों को पता नहीं है कि ये ट्राइ क्या है, तो आपको बता देता हूँ, दोस्तो ट्राइ का फॉल फॉर्म होता है टेलिकॉम रेगुलरेटी ओफ एंडिया, ये ट्राइ सभी कम्पनियां, जितने भी इंडिया के अंदर काम कर रही है, उनका नेतुरूत्व गर्दी है, ट्राइ सभी टेलिकॉम कम्पनियां के लिए कुछ से rice & regulation बनाती है, जो सभी टेलिकॉम कम्पनियों को फॉलो करना होता है, तब ही वो इंडिया के अंदर अपना बिजनेस कर सकत रही है कि बहिएं अर्ट करने वाली जो मोझूद है किसे और उघ्र चार्ज लिया जाए वैसे तो हम इंटरनेट का भी चार्ज दे ही रहे है कॉलिंग करने का बट वो एक स्टांडर्ड चार्ज होता है बट इसके लिए हमें अलग से एक चार्ज देना होगा सभी टेलेकॉम कंपनिया ने ये बात ट्राई को बताई है उनके चीप को अब ट्राई ने इसके बारे में जो है इसको एकसप्टर कर लिया है बट इसका कुछ रिस्पोंस नहीं किया है अगर ट्राई इसके उपर विचारना कर रही है फिलाल तो कोई अगर रूल्स बना देत है इसके लिए तो हमें आने वाले टाइम में इंटरनेट कॉलिंग के सोसियल मेडिया एप्स का यूज करके हम जब कॉलिंग करते हैं तो उसके लिए हमें अलग से चार्ज देना पड़ेगा अगर ये बात जो है बन जाती है ट्राई इसके उपर फ्यसला ले लेता है टेली अगर तो एसा कोई जो है रूल्स लागू नहीं हुआ है और नहीं एसा ट्राई ने बताया है कि हम इस रूल को लागू कर देंगे चस्ट जो है टेलेकॉम कंपनिया ने मिलके ये बात बताई है क्योंकि वह लोग लोस में जा रहे है तो एसे मैं डेफिनेटली जो अगर ट्राई कोई बड़ा फैसला लेती है तो अब डेफिनेटली हमें इंट्रिनेट कॉलिंग करने का अलग से पैसा देना पड़ेगा फिलाल तो रूल्स नहीं बना है जब भी से लेटेड़ कोई निउस निकल कर आएगी या फिर ट्राई कोई फैसला ले लेता है तो ड वीडियो से रेलेटेड कोई सवाल या सुझाओ है तो आप मुझे निचे कमेंट पर बता सकते हैं मैं डेफिनेटली आपको रिप्लाई करूंगा आपने इस वीडियो को कंटिन्यू यहां तक देखा आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद